गर के मालिक ने बाबा को चूना कर से बुलबाय था तीन हजार उपए महिने पे ड्राइवर की नोकरी मिली थी बाबा मा और मुझे ले कर चले आए यहां आकर तो बाबा और मा की नजरे चौड़ी हो गई थी बैचारे बहुत गवरा गए थे लेकिन मैं नहीं गवरा है शायर नौ साल की आखों में छोटे और बड़े की समझ नहीं होती डर भी नहीं होता उस वक्त यह नहीं पता था कि यही घर अपना हो जाएगा बाबा खुश थे गाउं से शेहर बाबा अपनी जिंदगी बतलने आए थे अगर जिंदगी तो बतल गई मेरी याद है मुझे वो एक्जाक्ट पल वो पल जहां मेरी सांस तो रुख गई पर मेरी सिंदगी श्रू होई पहली बार अपने गंदे होने का एसास हो पहली बार मैंने खुद को किसी से कम पाया इतना कम कि मैं कुछ भी नहीं और वो सब कुछ उस पल से पहले की जिंदगी को भूल चुका था मैं और अगर कुछ याद था तो सिर्फ वो कि रुको इशानी रुको इशानी उभी रहे है कि मेरी सांसे तो अब तक रुकी हुए है इतने सालों बात भी अरे रणवीर पेटा आभी गरो क्या रहेगा तो कब से तेरी रहा देख रहे है चल आजा कि मेरी सांसे तो में से कि मेरी सांसे तो में से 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 त सकते हम दिया जाए. हम दिया. जाएसी लगरियो. लेखो ना शारदि भी हो रही है बिलीव ही नी हो रहा यगीन तो मुझे भी हुआ रहा मेरा मन तुम ही क्या पता तुम लड़कों को थोड़ी खर शोड़की जाना होता कर शोड़की जाती कहूँ है हम लड़किया एप एस लगते है कि अभी तो बच्चे थे, और अब शादी। डरती कियो, मैं हूँ ना? वो तो है, पर फिर भी है इसानी मेंड़ा, दूलन क्या था? इसाक का का की, आपको तो पता हिए, कितना नयम दक्ते हो ने रेडियो ने मैं या लग आपको? इसानी और मेरी शादी? मैं यार लेकिन जिस दिन उसकी शादी होगी ना? उस दिन या तो मैं सबसे ज्यादा खुश होँगा या तो सबसे जादा रोगा अरे तुमने बताया नहीं, कैसे लग रही हूँ मैं? वो कहते है ना? जब घर में स्यादी हो रही होती ना? तो दुल्हन की बहनों को, सहिलीों को भाकी की नोजर से छुपा के रखना चाहिए ताकि दुल्हन स्यादा खुबसूरत और कोई ना लग सके लगन ये फरॉलम तुम्हारे साथ महीं होगी गौरी के सामने तुम्हे कॉन दखेगा वो तो अपने पैजामे में भी तुमसे बैटरी लगेगी वो प्लीज हाँ गौरीदी गौरीदी तो हैं सबसे अच्छी सबसे सुंगर हम सारी कजन्स में सबसे बैस्ट बठेलो मैं भी कुछ कमनी हूँ अहाँ गौरीदी तो कितने अच्छे लग रहे हो अब चल्दी चल्ओ काक्या अप कप से वेट करी है पुजा किलर आपको पाते है आज बाने गणी स्थापना में काठेवाडीयोर्तो को वह बला है चल्ओ छल्दी निगलू आयya आसान गरहन कलीजी पैसी जागी क्री जैश्री कृष्णा कुझा के विदी शुरू करें यह नाडा छड़ी बांध रहा हो अपसे आपकी शादी की रस्में शुरू हो गई इसे बांदे रखियेगा शादी तक घर से बाहर नहीं निकलना पती से भी नहीं मिलना अरे गोरी, आसूची, मुझा में मुबाइल के क्या सरो थे? यह में रखीती हूँ, तिया आप विदी में द्यान दीजिये ना? भले. यह नाड़ा छड़ी सब परिवार वालों के हाथों में बान दीजियेगा. सब को बान दीजिये ना? इतना दीरे भागोगी, तो कैसे बांजोगी? देखते हैं, तुम पहले कैसे पोचते हो? इतना दीजिये पापा के दाया कौन मानते हैं, पापा, पापा, मां, पापा गए, अरे, अब भी रादमीर ने फोन करके उन्हें बाहर बलाया? शीटा! मोड़े बाबुजी, दरसल बात यह है कि आजकल जो है ना, जमाना बहुत खराब है, कोई भी कहीं भी चलते चलते अड़ंगी मार की इसी को भी गिरा सकता है, तो मैंने सोचा है, मैं आपको फोन करके बुला लूँ, तक ही आप सेफ रहें! चोर, चीटर! और तुम क्या हो? एक मिनेट, एक मिनेट, एक मिनेट. अब तुम बोनों की इस बात पर जगट हो. पंडित जी ने नाड़ा चड़ी दिये, आपको बाननी है. बुरी नजर और बुरे लोगों से बचाने के लिए. तब तो मुझ से पहले मेरी पालगूनी को तुम्हे अनाड़ा चड़ी बांदा. बुरी नजर से तो उसे बचाना देख. इस राजा की जान अपने तोते में होती है, आपकी जान पालगूनी मा में. बस तो पिर, बन्दो उसके आत में. उयो मैंतों। आलवनी मा ये बादना है जलिदी से बना बुरी नाजर लगजाएगी माह, ये बानने है जल्दी से बना बुरी नाजर लगजाएगी क्योँ? इफासथ के लिए अगर मैं ये पहन लोगी तो मेरे हीरों को कौन देखीगा? वैसे ये डायमेंड ब्रेसलेट भी तुम्हारे मोटा बापुजी नहीं दिया है मुझे नौ लाग का है इसका शो कम करने के लिए धगा बागा नहीं पहनूगी मैं तीस और फाल गुलिमा ये यहां रख देना बाद में पहनूगी अच्छा लग रहे है ना आप अपने हाथों में कुछ भी पहन लें अफाल को नहीं खुबसूरत ही लगेगा हीरा भी और धागा भी आज कोई धागा वागर है आज सिर्फ हीरा वो मैं शादी के बाद पहनूगी I promise promise पापा वो फ्रेंट का फोन है संगीत के लिए आए ना मैं कॉल रिसीफ करके आते हूं ओके बापुजी मोटा पापुजी आपके शो की लेश कुली है मैं बाद देता हूं नहीं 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 रणपीर मैं खुद बांद दूँगा बिटे क्या मोटा पापुजी यह हक है मेरा और यह हक मैं आज तक किसी को नहीं दिया मगर तू अभी तक ठीक से गांट बांदना सीखा नहीं है चल तुझे कौन रोग सकता है बांग चल मोटा पापुजी आप वालगुनिमा को बहुत चाते हैं ना आशिकी करता हो ना उसे जुनूर है हर किसी के वसकी बात नहीं फिल्मों में दिखाते हैं किताबों में लिखते हैं लगर महसूस बहुत कम लोग कर पाते हैं सिर्फ यही एक ऐसा है जिसमें बाकी सारे अहसास खुला देने की ताकत है तो देखना रंबीर एक दिन तुझे भी हो जाईए और उस दिन तू उसी के लिए जियेगा और उसी के लिए मरने को भी तयार हो जाएगा प्यार सिर्फ पाने का नाम नहीं बल्कि उसी में हो जाने का नाम है लेस बंद के मोटवा बोजी इसी तरह से रिष्टे भी बन जाएगी अब तो बस रिषानी के लिए एक अच्छा सा लड़का ढूनना बड़ी हो गई भई अब वो शादी तो परनी होगी ना उसकी और इस काम में अगर तू मेरी मदद में करेगा तो कौन करेगा दुनिया के लिए तो भले ही मेरे ड्राइवर का बिष्टा है इस करकर नौकर लेकिन मेरी लिए मेरी लिए पेटे जैसा है मजपन से तेरी और इशानी के दोस्ती देखी है एक तू ही है जो उसके लिए अच्छा लाड़का ठोलो सकता है आप जैसे बोलेंगे ऐसा ही होगा मटबापुजी मुझसे नहीं होगा प्रणव कल शादी है और राजसम कोरिती को घेर के बैठे है तुमें कैसे? इशानी अगर तुम साथ नहीं दोगी तो और कॉन देगा प्लीज है प्लीज मैं कैसे हैल्फ करों प्रणव खलती से बाह को पता लग दिया तो मैं आज तुमारे घर रहूंगा उसे भगा ले जाने के लिए तुमें सिर्फ तुमें इतना करना होगा, इशानी के हमारा साथ देना होगा प्लीज प्लीज साथ दे देना सुमय सुमय का फंक्ष्ण ने कोई नज़र नहीं आ रहा है सब जन्ता लोग है का? सो रहे होंगे वा को पता लोग जया तो? सुमय सब दोरे मिसके सो रहे? देवर्ष! देवर्ष कहा है? देवर्ष! उठ जाए यार! हट नहीं, अन्नी सोने दे! किसे और को जा दूटाना? बागई! अरे, मोट लेतो छुपाओ! अरे, चंचलबे नाप? चंचलबे नाप हो! या सुबज बीपी चड़ाते हो! अब लोद अभी तक तयानी हुए हो! बाप उजा में पहुच रही है! चलतिया हो! बागई चंचलबे चंचलबे चाची! इसलिए कबसे कह रहा था! उठ जाओ, उठ जाओ, उठ जाओ! उठते भी तुम लोग! प्रद्धी, कबसे पहुचावाँ नीजे! अपनी मेहन की फोटो खीचेचे नहीं? जीदादी, मैं फोटो कीचेचे! देखा? फोटो मुझे में देखा? हाँ! इतनी प्यारी लगली ने हमारी गावरी? बिल्कुल परीजेसी! छेना? जीदादी! जा, और फोटो के लिए! यह मोटा बाई अभी तक त़ियार हो के आया क्यों नहीं? प्पा, आपसे नहीं मुबाईल के वारे में बात की थी ना? शकल देखी अपनी आयने में? क्यों? जानवर लग रहा है जानवर शेगर लग रहा हूं की नहीं? काम भुणा कुछ करना नहीं है और सारा दिन रुपया खर्ज करने की बात करता रहता है इलेक्षर बसना पपा यह को नहीं मुबाईल चाहिए? जाके कप्डे बदल बाती होगी फिर तुहीं जवाब देना मुबाईल चाहिए खांचो अरे लगा किसकी ले रहा है? नहीं, किसी की नहीं अच्छा रिपा नाटी कौन है? मुझे नहीं पता गौन नी थी कॉलेज की फ्रेंड है अब रात को पार्टी में मिली थी नाम है रुच्छिका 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 कमना भाई, वो तो यह आरी है हाई यह क्योलियो बना रख़ा है मेरी छोड़ो, मीट्रतीक हाई मैं बुचा था कि आच्छा हमको क्लबिंग चले सामने नया क्लब खोला है और हम संगीत के बाद फ्री भी हैं वाई नाट मैं तुम्हे बाद में कॉल करता हूँ एक मिनटा एक काम करे तुम मेरा नंबर तुम मुझे बाद में कॉल करना तो ओके नाइन सेविन तुम्हे ने मिटिश मुमा कलम ना क्यो दिया? मुबाइल ने दिलारे ना अब देखना ऐसे-ऐसे कॉल्स करवाँगा कि शाम तक पपा के अंडर का पॉमेरी निकल कर भारा जे चादी का घर है ना सब कुछ एकदम अच्छे से सजा दे ना मैं एक ही बार चेक करूँगी फिर बताऊंगी मिनी ठीक है? हाई भाट हाई चाताली सुपब सुपब ना पैरी यह फुल ब्यूटी कब या? मुटा भाई ने वो पॉरंट वा से वापस आय थे ना तब किता मनी दिया? नौ लाक अब तुम तो हर्षद को जानती हो चैताली इस महीने शेयर मार्केट में एक क्रोज बना सो आई टोल इम यह सब तो मेरा ही गुडलग है तो अटलीस्ट एक गुडलग ब्रेसलेट तो बनता ही है बा ने देखा नहीं लेकिन अब पहन ही लिया है तो देख लेंगी यह फापस का गुडलग कुछ स्यादा ही उपर जा रहा है अभी बताती हूं मीतेस को एक-एक महमान को शर्वत मिलना चाहिए नहीं तो तुम दोनों के छुट्टी कर दो जाओ जाओ अपना काम करो चलो मीतेस देखा तुमने अरे मैंने क्या सबने देखा क्या पैन के गुम रहा था गुम रहा था? आँ तुम्हारा बेटा देवर्श उसको छोड़ो भाप्स की बात करें क्या? भाप्स के हाथ में देखा? नौल आपका ब्रेसलेट पहना है मोटा भाई ने गिफ्ट दिया है जदू फोन आया लो अन्नोन नंबर? क्या है इस अन्नोन नंबर का नाम? अन्नोन नंबर का नाम? ओके भूल गे? मैंने नहीं का आपके वोई मिस्टर की कोई होगी अच्छा अभी रात का प्लान बना रहे थे कल बाती में मिले थे सम मॉन मिस्टर पारिक अगर बिजी हो तो में बाद में कॉल करो कोई है क्या वहाँपर? फिर इसना पॉमल क्यों हो रहे हो? अगर तुम बिजी हो तो शाम में मिलती हो पार अब समझ में आया तुमारा मन तो काम में लगेगा ही नहीं ना? किस किस को देख आया हो? अबना मोबाइल नंबर शादी चुप चाप होने दूए उसके बाद में देखती हूँ तुमें और उस लड़की को मारिस अब जो भी करना है आपको करना है बास यसी धरती रहोगी तो कैसे चलेगा? सवाल एक तो दिन का नहीं है दी पूरी लाइफ करे परसे बाग को पता चलेगा तो? प्यार करती हो ना उससे हाँ, तुम बस वही करो हिम्मत करो और चलेजाओ उसके साथ बाग को प्यार से नफरत है शानी ना हमारे गड़ सिफ शादियां होती है प्यार नहीं ये लोग ये पैसे रख लो देखा तुने बारा साल से ये नौकरी कर रहा था और आज बारा सो रुपे की मिठाई की खातिर इसे नौकरी से निकाल दिया बाग और ये क्या पहन रखा तुम कहां से आई ये शेरवानी तो मोटा बाब उजने दिलवाई है तुझे क्या लागत है तुझे कपड़े पहन कर बढ़ाद में बन गिला बेटा तुझे अच्छे कपड़े पहन कर इस घर का हिस्सा नहीं बन जाएगा देख आज भी हम इस घर की पूझा में जातो सकते पर इतने सालों बाद भी बेटा हम पीछे इख़ए कड़े रहते और भई हमारी चगे है, बेटा, आज भी उन्हें हमारे बच्चों के नाम तक यादे है, आदे से ज्यादा लोग इस घर के, मुझे आज भी ड्राइवर जी कहके बिलाते हैं, एह, जी, ये सामान अंदर रखो देना, जी, आप लोग केटरिंग अपनी सा हैं, जी सर, आपना प्राइवर प्लीज, ये साम अपने लोग के साथ हैं, जी, सर, आप मेरे हैं साथ हैं, जी, सर, आप मेरे हैं साथ हैं, ठीक है जाना? इशानी अब क्या होगा? वो तो यहां आगे हैं, अब प्यार का इंतहा होगा दि आज रात तुम अपने प्यार को चुनूगे और यहां से भाग चाओगे प्यार में दो लोगों का होना जरूरी है लेकिन प्यार दोनों तरफ से हो ये जरूरी नहीं मेरी कहानी भी तो ऐसी है पंदरा साल से मैं उसे प्यार करता हूँ एक तरफा प्यार और उसे इस बात की खबर तक नहीं है लेकिन मुझे इस बात की कोई परवा नहीं, कोई शिकायत नहीं, नहीं अपने प्यार के बदले में कोई उमीद लगाई है मैंने, बस प्यार किया है और करता रहोगा अरो रनवे, ये मिस्वर शाह की गाड़ी की चाबी है, लाकि उनकी गाड़ी बाग कर ले बाबा कहते हैं, आजनी को अपने दाइरे में रहना चाहिए, लेकिन उन्हें कैसे समझाओ, दिल का कोई दाइरा नहीं हो, इस घर का नौकर हो, तारे काम करता हूँ, सब का ख्याल रखता हूँ ये लो, मुझे नहीं चाहिए अंदर से जाए पकड़ लिया, मुझे थुड़ा काम है लेकिन जो हर वक्त मेरे ख्यालों में है, वो बस हिशानी है और इस ख्याल को अपने से कभी अलग नहीं कर सकता मैं मैं जानता हूँ, वो कभी मेरी नहीं हो सकती एक दिन वो किसी और की हो जाएगी, लेकिन इससे मेरा प्यार कम नहीं होगा मेरा प्यार एक तरफाई सही, काफी है एक हुमर के लिए क्या जरूरी है कि दो लोग जब प्यार करें तो शादी ही करें दोनों हमेशा साथ ही रहे, दोनों के नाम जोड़ दिये जाए प्यार तो अपने आप में मुकम्मल होता है उसे किसी नाम की क्या जरूरत है मोटा बाबुजी कहते है न आशकी पाने का नहीं, खो जाने का नाम इसी लिए, इसी लिए इसाने, मेरी आशकी तुमसे